हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, हम daily 25 idiom and phrases पढ़ रहे हैं। तो आज का जो हमारा पहला idiom है वो है इन द डम्स। इसका मतलब होता है इन लो स्पिरिट्स, मतलब हतोत्साहित होना, उसको बोलते हैं in the dumps. In the dumps का मतलब होता है इन लो स्पिरिट्स, हतोत्साहित होने को बोलते हैं। नेक्स्ट है in a flutter. In a flutter का मतलब होता है एक्साइटेड, उत्तेजित होना, उसको बोलते हैं इन अ फ्लटर। तो अगर कोई भी कोई भी कबूतर या फिर कोई भी चिड़िया फ्लटर कर रही है, मतलब फड़फड़ा रही है, इसका मतलब वो क्या है, वो एक्साइटेड है। फ्लटर का मतलब क्या होता है, फड़फड़ाना। मतलब कोई भी चिड़िया अपने पंख को फड़फड़ा रही है, इसका मतलब वो क्या है, एक्साइटेड है। तो इन अ फ्लटर का मतलब हो जाएगा एक्साइटेड, उत्तेजित को बोलते हैं। नेक्स्ट है इंटेंस एंड पर्पसेस। इसका मतलब होता है प्रैक्टिकली, मतलब व्यवहारिक रूप से। इंटेंस एंड पर्पसेस, इसका मतलब होता है प्रैक्टिकली, व्यवहारिक रूप से। नेक्स्ट है इन डबल क्विक टाइम। इसका मतलब होता है वेरी क्विकली, बहुत तेज़ी से कोई काम करते हैं उसको बोलते हैं इन डबल क्विक टाइम। तो टाइम है और ऊपर से क्विक है, तो क्विक टाइम मतलब मतलब हम किसी भी काम को बहुत तेज़ी से कर रहे हैं। क्विक टाइम मतलब किसी भी काम को हम बहुत तेज़ी से कर रहे हैं। तो इन डबल क्विक टाइम का मतलब क्या हो जाएगा, वेरी क्विकली, बहुत तेज़ी से। नेक्स्ट है इन अकॉर्डेंस विद। इसका मतलब होता है अकॉर्डिंग टू, के अनुसार। इन अकॉर्डेंस विद ये एक फ्रेज है, ये एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है अकॉर्डिंग टू, के अनुसार। नेक्स्ट है इन अ फिक्स। इसका मतलब होता है इन कन्फ्यूज़न या फिर इन डिलेमा, दुविधा में, दुविधा की स्थिति में, उसको बोलते हैं इन अ फिक्स। नेक्स्ट है इन अ नटसेल। इसका मतलब होता है इन ब्रीफ, संक्षेप में। In a nutshell, nutshell का मतलब होता है इन ब्रीफ, संक्षेप में। नेक्स्ट है इन ब्लैक एंड वाइट, मतलब होता है इन राइटिंग, लिखित रूप में। तो ब्लैक आपकी पेन हो गई, ब्लैक हो गई, ब्लैक हो गई आपकी पेन, और आप क्या कर रहे हो, वाइट पेपर पे लिख रहे हो। ब्लैक आपकी पेन है और आप वाइट पेपर पे लिख रहे हो, तो इन ब्लैक एंड वाइट मतलब क्या हो जाएगा, इन राइटिंग, लिखित रूप में। नेक्स्ट है इन द गाइज ऑफ। इसका मतलब होता है डिस्गाइज, मतलब भेस बदलना, भेस बदल कर, उसको बोलते हैं in the guise of. In the guise of का मतलब क्या होता है, डिस्गाइज। नेक्स्ट है इन द लॉन्ग रन। इसका मतलब होता है एट लास्ट, अंत में।
इन द लॉन्ग रन का मतलब क्या होता है? एट लास्ट, अंत में। मतलब आप लॉन्ग रन कर रहे हो, मतलब आप उस रास्ते पर दौड़ रहे हो जिसका कोई अंत ही नहीं नहीं है। इन द लॉन्ग रन मतलब रन मतलब दौड़ना, तो आप उस रास्ते पर दौड़ रहे हो जिसका कोई अंत ही नहीं है। आपका जो रास्ता है वो लंबा है, लॉन्ग रन है। तो इन द लॉन्ग रन का मतलब क्या हो जाएगा? एट लास्ट, अंत में, अंततः। इसको हम ऐसे याद रख सकते हैं, ऐसे रिलेट करके हम याद रखेंगे तो हमें ये याद रहेगा ये Idiom. नेक्स्ट है in the nick of time. इसका मतलब होता है इन द लास्ट मोमेंट, अंतिम क्षण में। In the nick of time का मतलब क्या होता है? इन द लास्ट मोमेंट, अंतिम क्षण में। इसी से रिलेटेड एक और Idiom होता है एट द इलेवेंथ आवर। उसका भी मतलब होता है एट द लास्ट मोमेंट, अंतिम क्षण में। तो एट द इलेवेंथ आवर, इलेवन के बाद क्या बचता है? ट्वेल्व बचता है। तो इलेवन और ट्वेल्व के जो बीच का समय होता है वो क्या होता है? वो मतलब लास्ट, लास्ट आवर होता है ना, वो इलेवन और ट्वेल्व के बीच का जो समय होता है वो लास्ट आवर होता है। तो एट द इलेवेंथ आवर मतलब एट द लास्ट मोमेंट, अंतिम समय में। ये दोनों Idiom लगभग सेम ही है। नेक्स्ट है इन अ रियल फिक्स। इसका मतलब होता है इन डिफ़िकल्ट सिचुएशन, कठिनाई में, उसको बोलते हैं in a real fix. Next है इन वोग। इन वोग का मतलब क्या होता है? इन कस्टम, मतलब रिवाज में होना, उसको बोलते हैं इन वोग। यहाँ पे जो लिखा हुआ है word V O G U E, ये वोग लिखा हुआ है। एक वर्ड होता है vague, V A G U E. Vague का मतलब होता है अनक्लियर, मतलब अस्पष्ट, उसको बोलते हैं vague, V A G U E, vague. यहाँ पे वर्ड है वोग, तो इन वोग का मतलब क्या होता है? इन कस्टम। नेक्स्ट है in the in the twinkling of an eye. इसका मतलब होता है इन नो टाइम, मतलब पल भर में या फिर पलक झपकते ही, उसको बोलते हैं in the twinkling of an eye. तो in the twinkling of an eye का मतलब होता है इन नो टाइम, पल भर में या फिर पलक झपकते ही। तो अगर मैं एक एग्जांपल इसका दूँ तो मैं बोल सकता हूँ in the in the twinkling of an eye robbers stole her watch, मतलब पलक झपकते ही रॉबर्स ने क्या किया कि उसकी घड़ी चुराई। नेक्स्ट है in one's teens. In one's teens इसका मतलब होता है नॉट एडल्ट, मतलब जो एडल्ट नहीं है, जो नाबालिग है, उसको बोलते हैं इन वंस टीन्स। मतलब जिसकी एज थर्टीन से लेकर नाइनटीन के बीच में है उसको बोलते हैं, उसको नाबालिग बोलते हैं। तो इन वंस टीन्स का मतलब क्या हो जाएगा? नॉट एडल्ट, जो कि जो एडल्ट ना हो उसको बोलते हैं, और हिंदी में हम बोलते हैं नाबालिग।
नेक्स्ट है इन द प्राइम ऑफ, इसका मतलब होता है in the best part of life, मतलब जो युवा अवस्था होती है, युवा अवस्था में, युवा अवस्था में हम कोई भी काम करते हैं, मतलब जो हमारी युवा अवस्था होती है उसको बोलते हैं इन द प्राइम ऑफ, मतलब in the best part of life. तो अगर मैं इसके एग्जांपल की बात करूँ तो मैं इसको कह सकता हूँ कि in the prime of his life Ram achieved many success, मतलब युवा अवस्था में राम ने बहुत सक्सेस, बहुत सक्सेस अचीव किया, हासिल किया। नेक्स्ट है in the arms of Morpheus. In the arms of Morpheus का मतलब होता है साउंड अस्लीप, मतलब गहरी निंद्रा में, गहरी नींद में, उसको बोलते हैं in the arms of Morpheus. यहाँ पे जो लिखा हुआ वर्ड मॉर्फियस है, इसका, इसका मतलब होता है कि रोमन में नींद का जो देवता होता है, रोमन में जो नींद का देवता होता है उसको बोलते हैं मॉर्फियस। मॉर्फियस को रोमन में नींद का देवता बोलते हैं। तो in the arms of Morpheus, इसको हम ऐसे याद रख सकते हैं कि साउंड अस्लीप, गहरी निंद्रा में। तो मॉर्फियस, मॉर्फियस क्या है? मॉर्फियस मतलब सो रहा है, in the arms of Morpheus, तो साउंड अस्लीप, गहरी निंद्रा। नेक्स्ट है इन कोल्ड ब्लड, इसका मतलब होता है विदाउट प्रोवोकेशन, मतलब बिना किसी उकसावे के या फिर योजना बनाकर हत्या करना, उसको बोलते हैं इन कोल्ड ब्लड। तो इन द कोल्ड ब्लड का मतलब होता है विदाउट प्रोवोकेशन, बिना किसी उकसावे के, बिना योजना बनाकर किसी की हत्या करना, मतलब बिना उकसावे के योजना बनाकर हत्या करना, उसको बोलते हैं इन कोल्ड ब्लड। अब किसी का अगर कोल्ड ब्लड है, मतलब किसी का ब्लड ठंडा है और उसने मर्डर किया है, इसका मतलब कि उसने योजना बनाकर सोच समझ कर ही मर्डर किया होगा, मतलब उसने उकसावे में आकर नहीं किया है, मतलब उसने अपने ब्लड को वार्म नहीं किया है, गर्म नहीं किया है, उसने अपने ब्लड को कोल्ड ही रखा था जब उसने किसी का मर्डर किया। तो इन कोल्ड ब्लड का मतलब क्या हो जाएगा? विदाउट प्रोवोकेशन, बिना उकसा, बिना किसी उकसावे के योजना बनाकर अपने दिमाग को ठंडा करके, अपने ब्लड को ठंडा करके उसने मर्डर किया है। नेक्स्ट है इन हॉट वाटर, इसका मतलब होता है इन ट्रबल, कठिनाई में। अगर हॉट वाटर है, अगर पानी गर्म है और आपने क्या किया कि उसमें अपना हाथ डाल दिया, तो आपका हाथ क्या हो जाएगा? आपका हाथ जल जाएगा और आप इन ट्रबल मतलब कठिनाई में आ जाएंगे, डिफ़िकल्टी में आ जाएंगे। तो इन हॉट वाटर का मतलब क्या हो जाएगा? इन ट्रबल, कठिनाई में। नेक्स्ट है इन ल्यू ऑफ, ये एक फ्रेज है इन ल्यू ऑफ, इसका मतलब क्या होता है? एज ए सब्सटीट्यूट फॉर, मतलब किसी के स्थान पर, किसी स्थान पर, किसी के स्थान पर कोई दूसरी चीज़ हो उसको बोलते हैं इन ल्यू ऑफ, मतलब एज अ सब्स्टिट्यूट फॉर। अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे, अगर आप द हिंदू या फिर टाइम्स ऑफ इंडिया जो इंग्लिश न्यूज़पेपर हैं वो अगर आप पढ़ते होंगे तो उसमें ये phrases यूज़ होते हैं in lieu of. In lieu of का मतलब क्या हो जाएगा? एज अ सब्स्टिट्यूट फॉर, किसी के स्थान पर। नेक्स्ट है इन अ क्रैक, इसका मतलब होता है इन अ मोमेंट, मतलब क्षण भर में। इन अ क्रैक मतलब होता है इन अ मोमेंट, क्षण भर में। जैसे कोई भी दीवार है, कोई भी दीवार क्या हो गई, क्रैक हो गई, मतलब उसमें दरार पड़ गई। आप खड़े थे, अचानक से किसी दीवार में क्रैक आ गया, क्रैक आ गया मतलब दरार पड़ गई, तो क्षण भर में ही क्या हो गया कि उस दीवार में क्रैक आ गया। तो इन अ क्रैक मतलब इन अ मोमेंट, क्षण भर में ही, उसको बोलते हैं इन अ क्रैक। नेक्स्ट है इन अ पिकल, इसका मतलब होता है इन अ डिफ़िकल्ट सिचुएशन, कठिनाई में होना या फिर कठिनाई में, उसको बोलते हैं इन अ पिकल। इसको हम ऐसे याद रख सकते हैं कि पिकल का मतलब होता है अचार। तो आप क्या कर रहे थे कि अचार की शीशी थी, मतलब कांच का अचार जिसमें रखा हुआ था वो कांच का बोतल था, कांच का डब्बा था। तो उस कांच के डब्बे में अचार रखा हुआ था, पिकल रखा हुआ था, और आप उसमें क्या कर रहे हो कि आपने उसमें हाथ डाल के निकाला पिकल को, अचार को, और वो जो शीशी का डब्बा था वो गिर गया और गिर गया और फूट गया। तो अगर वो कांच का डब्बा फूट गया तो इसका मतलब आप क्या हैं, अब आप डिफ़िकल्टी डिफ़िकल्ट सिचुएशन में आ गए हैं, क्योंकि आपकी जो मम्मी हैं वो, उनको अगर ये बात पता चल जाएगी तो वो आपको मारेंगी। तो इन अ पिकल का मतलब क्या हो जाएगा, इन अ डिफ़िकल्ट सिचुएशन, कठिनाई में होना। आप मार खाओगे या फिर डांट खाओगे। तो इन अ पिकल मतलब पिकल पिकल का जो डिब्बा था, अचार का जो डिब्बा था वो टूट गया, तो आप डिफ़िकल्ट सिचुएशन में आ गए, इन अ डिफ़िकल्ट सिचुएशन, कठिनाई में आ गए। नेक्स्ट है जॉन्डिस्ड आई, इसका मतलब क्या होता है, प्रेजुडाइज्ड। जॉन्डिस्ड आई इसका मतलब होता है प्रेजुडाइज्ड। इसके दो मतलब होते हैं, एक तो पूर्वाग्रह और एक होता है पक्षपात। तो यहाँ पे जो लिखा हुआ वर्ड जॉन्डिस है, ये एक डिसीज़ होती है, और ये कौन सी डिसीज़ होती है, पीलिया। जो पीलिया डिसीज़ होती है, मतलब पीलिया जो रोग होता है उसको बोलते हैं। तो पीलिया रोग में क्या होता है कि शरीर शरीर के कुछ पार्ट जो होते हैं वो पीले हो जाते हैं, जैसे आँख हो गई, स्किन हो गई, त्वचा हो गई, वो पीले पड़ जाते हैं। तो कोई व्यक्ति ऐसा कहे कि पीलियाग्रस्त आँखों से सब कुछ पीला ही नज़र आएगा, पीलियाग्रस्त आँखों से सब कुछ पीला ही नज़र आएगा, मतलब वो व्यक्ति जो पहले से ही गलत धारणा या पूर्वाग्रह रखे, उसको बोलते हैं जॉन्डिस्ड आई।
पूर्वाग्रह का मतलब होता है गलत धार, गलत धारणा। तो कोई व्यक्ति गलत धारणा रखता है, पूर्वाग्रह रखता है, उसी को बोलते हैं पूर्वाग्रह। गलत धारणा मतलब पूर्वाग्रह। और पक्षपात का मतलब होता है कि अगर कोई व्यक्ति पक्षपात करता है, मतलब सच के पक्ष में चला जाए, झूठ के पक्ष में चला जाए, मतलब किसी एक के पक्ष में चला जाए, उसको बोलते हैं पक्षपात। तो जॉन्डिस्ड आई का मतलब क्या हो जाएगा? प्रेजुडाइज्ड या फिर पूर्वाग्रह, पक्षपात को बोलते हैं। नेक्स्ट है जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स। ये एक idiom है, जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स, और इसके आगे भी, इसके आगे भी मतलब कुछ वर्ड हैं, इस idiom के आगे भी कुछ वर्ड हैं। ये आधा ही लिखा है लेकिन इसके आगे भी वर्ड हैं। वो ये है कि jack of all trades master of none, jack of all trades master of none. इसका मतलब होता है one who has a little knowledge of everything, मतलब जिसके पास लिटिल नॉलेज है हर एक चीज़ के बारे में, हर एक चीज़ के बारे में लिटिल नॉलेज है, मतलब थोड़ा थोड़ा नॉलेज है, उसको, उसको बोलते हैं jack of all trades master of none. Jack of all trades master of none उसको बोलते हैं one who has a little knowledge of everything, मतलब जिसके पास नॉलेज है, नॉलेज तो है लेकिन थोड़ा थोड़ा नॉलेज है, और हर एक चीज़ का उसके पास नॉलेज है लेकिन बहुत ही थोड़ा थोड़ा। वो किसी भी फील्ड में, किसी भी ट्रेड में एक्सपर्ट नहीं हुआ है कि किसी भी फील्ड का उसको मतलब अच्छे से नॉलेज हो, उसने किसी फील्ड में ज़्यादा समय बिताया हो। तो इसको हम याद ऐसे रखेंगे कि jack of all trades master of none. Jack नाम का एक लड़का है, जैक नाम का लड़का है, उसको सभी ट्रेड का नॉलेज है, सभी ट्रेड का मतलब सभी फील्ड का, ट्रेड का मतलब फील्ड होता है। तो जैक ऑफ ऑल ट्रेड्स, तो जैक नाम का लड़का है, उसको सभी ट्रेड का मतलब सभी फील्ड का नॉलेज है, ऑल ट्रेड मतलब सभी फील्ड का नॉलेज है, लेकिन मास्टर ऑफ नन, लेकिन किसी में भी वो मास्टर नहीं है। जैक नाम का लड़का है, उसको सभी ट्रेड का तो नॉलेज है लेकिन वो मास्टर किसी भी फील्ड का नहीं है, वो एक्सपीरियंस्ड किसी भी फील्ड का नहीं है, उसको किसी भी फील्ड का एक्सपीरियंस नहीं है, उसने किसी भी फील्ड में अपना ज़्यादा समय नहीं बिताया है। इसको हम ऐसे याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है किथ एंड किन। इसका मतलब होता है near relatives, near and dear ones, मतलब जो सगे संबंधी होते हैं, जो हमारे रिलेटिव होते हैं, उनको बोलते हैं किथ एंड किन। नेक्स्ट है कीप द बॉल रोलिंग। इसका मतलब होता है कंटिन्यू द कन्वर्सेशन सक्सेसफुली, मतलब मतलब होता है कि वार्तालाप को जारी रखना, उसको बोलते हैं keep the ball rolling, continue the conversation successfully.
इसको हम ऐसे याद रख सकते हैं कि बॉल बॉल को आपने लिया और कीप उसको रखा, रोल किया, घुमाया। कीप द बॉल रोलिंग मतलब बॉल को आपने लिया, कीप उसको रखा और रोल किया मतलब घुमाया। अब जब आपने जब आपने बॉल को घुमाया, ज़मीन पे रख के बॉल को घुमाया, तो वो कुछ देर तक तो वो घूमती ही रहेगी। अगर हम बॉल को लेकर ज़मीन पे घुमाते हैं तो वो कुछ देर तक तो घूमती रहती है। तो मतलब कि आपने बात रखी, कंटिन्यू द कन्वर्सेशन सक्सेसफुली, आपने बात रखी, आपने बात रखी और उसी पे अब बात कंटिन्यू है, कन्वर्सेशन मतलब लगातार हो ही रहा है, उसको बोलते हैं कीप द बॉल रोलिंग, मतलब continue the conversation successfully. Friend, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।